Hello students, so after completing chapter number 1 till chapter number 7, अब हम यहाँ चैप्टर नंबर 8 स्टार्ट कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पे मैंने आपके सामने क्वेश्चंस लिखे हुए हैं, ये चैप्टर नंबर 8 के हैं। अब हम इसको एक एक करके सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 1 में हमसे कहा है the distance between the foci of an ellipse, और यहाँ पे आपके पास Ellipse की एक इक्वेशन है। अच्छा, अब ये वाला जो सवाल है आपके पास, इसके अंदर आपने कोई सोल्यूशन परफॉर्म नहीं करना, ये एक थ्योरी का क्वेश्चन है। तो इस थ्योरी के क्वेश्चन में आपसे ये कहा है कि आप बताएं अगर एक Ellipse जिसकी इक्वेशन हो x square upon a square plus y square upon b square equals to one, इसके फोसाई का डिस्टेंस क्या होगा। तो इसके फोसाई का डिस्टेंस होता है ट्वाइस ऑफ सी, या आप इसको कह सकते हैं टू सी। ओके, सो पहले वाले का आंसर है हमारे पास, पहले वाले क्वेश्चन का टू सी। आपने सिंपल याद रखना है कि डिस्टेंस बिटवीन फोसाई क्या होता है, that is two C. Okay, चलें। अच्छा, अब क्वेश्चन नंबर 2 में आपसे क्या पूछा है। क्वेश्चन नंबर 2 है if E is equal to three upon two then conic is an. अच्छा, अब यहाँ पे आपके को ई की वैल्यू दी हुई है। अच्छा, ई किसे कहते हैं? ई कहते हैं आपके पास एसेंट्रिसिटी को। और यहाँ पे आपने गौर क्या करना है, थ्री अपॉन टू जो है आपने इसको 1 से कंपेयर करना है। क्या ये 1 से बड़ा नंबर है या 1 से छोटा नंबर है? ये आपके पास 1 से बड़ा नंबर है। तो कभी भी अगर आपके पास एसेंट्रिसिटी की वैल्यू ग्रेटर देन 1 हो तो वो जो कोनिक है वो कहलाता है hyperbola. Okay, so the answer for the second question is hyperbola. अच्छा, अब यहाँ पे रुक के मैं आपको एक से दो चीज़ें और बताना चाहूँगा। ज़रूरी नहीं है कि हर दफ़ा आपको जो एसेंट्रिसिटी की वैल्यू दी जाए वो ग्रेटर देन 1 हो। अगर लेस देन 1 दी जाती, वन अपॉन टू दे दी जाती, वन अपॉन फोर दे दी जाती, या ये वैल्यू आपको 1 दे दी जाती, या ये वैल्यू आपको 0 दे दी जाती, तो फिर आप क्या आंसर देते? तो यहाँ पे मैं आपको सारी पॉसिबिलिटीज़ बता देता हूँ। अगर ई जो है ग्रेटर देन 1 हो तो हमारे पास जो कोनिक होता है वो होता है Hyperbola. ओके, जैसा कि हमने क्वेश्चन नंबर 2 में आंसर करा। लेकिन अगर हमारे पास ई की value which is the eccentricity अगर वो लेस देन 1 हो तो इसका आंसर क्या होता है? इसका आंसर होता है हमारे पास Ellipse. ओके, अच्छा, अब अगर आपके पास ई की वैल्यू इक्वल्स, इक्वल टू 1 हो, यानी 1 के बराबर आ जाए, तो ये जो आपके पास कोनिक होता है ये कहलाता है Parabola. और आखिरी केस क्या हो सकता है, अगर ई की वैल्यू 0 हो, सही है, अगर हमारे पास ई की वैल्यू ज़ीरो हो तो वो वाला कोनिक हमारे पास Circle कहलाता है। तो हमारे पास चार कोनिक्स हैं, hyperbola, parabola, ellipse and circle, और ये चार कंडीशंस हमारे पास हो सकती हैं एज कंपेयर टू या with respect to the eccentricity. Greater than one hyperbola, less than one ellipse, equals to one parabola और आखिर में equals to zero which is the circle. Okay, तो अब हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री को सॉल्व करते हैं। अच्छा, क्वेश्चन नंबर थ्री जो आपके पास सवाल है इसके अंदर आपने कुछ सिंप्लीफिकेशन परफॉर्म करनी होगी। इससे पहले जो दो क्वेश्चंस हमने करे, क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू, इसके अंदर सिर्फ आपसे थ्योरी असेस की गई थी। अच्छा, अब आपसे पूछा क्या गया है? आपसे पूछा है द वर्टेक्स ऑफ Parabola, और यहाँ पे आपके पास एक इक्वेशन है, आप बताएं इसका वर्टेक्स क्या होगा। अच्छा, थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि जब आपने Parabola पढ़ा होगा तो उसके अंदर आपने दो केसेस देखे होंगे। पहले केस में आपको बताया होगा कि जब h कॉमा के ओरिजिन के ऊपर हो यानी ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, या h कॉमा के यानी वर्टेक्स, वर्टेक्स जिसको हम h कॉमा के से रिप्रेजेंट करते हैं किसी एक पॉइंट के ऊपर हो, तो आपके पास यहाँ पे जो इक्वेशन दी गई है ये क्लियरली आपको ये बता रही है कि ये किसी एक पॉइंट h कॉमा के के ऊपर है और वही पॉइंट जिसको हम वर्टेक्स कहते हैं आप उसकी वैल्यू बताएं। अच्छा, अब हम इसकी वैल्यू कैसे बताएंगे? सबसे पहले तो मैं ये इक्वेशन लिख देता हूँ। ये इक्वेशन हमारे पास क्या है, x plus two whole square is equal to four y minus one. Okay, इसके सिमिलर इक्वेशन से आप इसको कंपेयर कर लें, चार केसेस पढ़े होंगे उनमें से आपको ये केस नज़र आ रहा होगा कि which is cup up parabola, और इक्वेशन क्या होती है उसकी, x minus h whole square is equal to four y minus k, ऐसा ही होती है। अब आप इसको कंपेयर करें, जब हम इसको कंपेयर करेंगे तो x से x कैंसिल होगा, यहाँ पे एक्चुअल क्या होगा, माइनस एच को आप टू से इक्वेट करें, h की वैल्यू मिल जाएगी माइनस टू, सही। यहाँ पे जब आप इसको इक्वेट करेंगे तो माइनस के को माइनस वन से इक्वेट करना है, minus k is equal to minus one, minus से माइनस कैंसिल, तो k की वैल्यू मिल जाएगी हमें वन। तो हमारे पास जो वर्टेक्स जिसको हम h कॉमा के से रिप्रेजेंट करते हैं उसकी वैल्यू आ जाएगी इसके according minus two comma one, और ये है इसका answer. Okay, getting the point. Parabola के अंदर आपने चार केसेस देखे होंगे, उन चार केसेस में आपके पास कप राइट या कप लेफ्ट, कप अप और कप डाउन, उसके हिसाब से जो ये आपके पास गिवन इक्वेशन थी, ये आपके पास चूंकि राइट हैंड साइड का वेरिएबल आप चेक करते हैं पॉजिटिव है, राइट हैंड साइड पे y लिखा हुआ है यानी y एक्सिस के अलोंग होगी, और चूंकि पॉजिटिव है तो पॉजिटिव डायरेक्शन, तो इसका Parabola क्या होगा, कप अप Parabola. उसकी इक्वेशन से आपने इसको इक्वेट करा और आपके पास वैल्यू आ गई h कॉमा के की इस तरह से, सही है। चलें, अब हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 4 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में आपसे कहा है the equation a x square plus b y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero if. अच्छा, इस सवाल में क्या पूछना चाह रहे हैं? इस सवाल के अंदर आपके पास ये जो इक्वेशन दी गई है ये किसकी इक्वेशन है? ये एक Circle की इक्वेशन है। अच्छा, इस Circle की इक्वेशन में आपके पास ये एक जनरल इक्वेशन ऑफ Circle है। यहाँ पे आपसे कहा है कि ये equation general equation of circle कब बनेगी? इसकी कंडीशन ये होती है तब कि जब ए ज़ीरो नहीं होना चाहिए और बी ज़ीरो नहीं होना चाहिए। सही है। अगर आपके पास ए ज़ीरो नहीं है, बी ज़ीरो नहीं है, इसका मतलब है इक्वेशन में आपके पास एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर आएगा, ऐसा ही है। तो आपके पास इसका जो आंसर है Circle के अकॉर्डिंग, Circle की इक्वेशन बनाने के लिए वो क्या हो जाएगी? आप यहाँ पे लिख देंगे a should not be equal to zero and b should not be equal to zero. अगर ये कंडीशन है तो ये Circle की इक्वेशन बनेगी। आपके पास यहाँ पे x ज़ीरो हो सकता है, y ज़ीरो हो सकता है, ठीक है, लेकिन कभी भी x square y square equation से गायब नहीं होना चाहिए। तो इस केस में Circle की इक्वेशन बनाने के लिए, Circle की इक्वेशन बनाने के लिए a should not be equal to zero and b should not be equal to zero. Okay, चले जी, अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 में आपसे कहा है कि semi latus rectum of an ellipse is, यानी इन्होंने आपसे क्या पूछा है, Ellipse का सेमी लेटस रेक्टम क्या होता है। तो Ellipse का सेमी लेटस रेक्टम बताने के लिए आपको लेटस रेक्टम की वैल्यू पता होनी चाहिए। लेटस रेक्टम क्या होता है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, two b square upon a होता है, ऐसा ही ना। Length of latus rectum is two b square upon a for ellipse. अब अगर इन्होंने कहा है सेमी, सेमी का मतलब होता है हाफ, आप क्या करें, आप इस वैल्यू को मल्टीप्लाई कर लें हाफ से, तो क्या होगा, 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, आंसर क्या बनेगा, बी स्क्वायर अपॉन ए। तो b square upon a is the correct answer. ये क्या होता है हमारे पास, the semi latus rectum of an ellipse. Okay, चलें। अच्छा, अब क्वेश्चन नंबर 6 में क्या पूछा इन्होंने? क्वेश्चन नंबर 6 में कहा है कि इन अ रेक्टेंगुलर Hyperbola, ये खास किस्म का Hyperbola होता है, the value of eccentricity is. अच्छा, वैसे तो आप इसेंट्रिसिटी एक रेक्टेंगुलर Hyperbola की फाइंड करते हैं, लेकिन आप इसको याद भी कर सकते हैं। इसका डायरेक्ट आंसर मैं आपको बता देता हूँ। एक रेक्टेंगुलर Hyperbola की इसेंट्रिसिटी क्या होती है, इसका आंसर है E is equal to under root two. Okay, आपके पास रेक्टेंगुलर Hyperbola एक ऐसा Hyperbola होता है खास किस्म का जिसमें ए और बी दोनों की वैल्यू सेम होती है। जब आप उसको सॉल्व करते हैं तो आप अगर उसकी इसेंट्रिसिटी निकालेंगे तो आपके पास आएगा अंडर रूट टू। तो आप उसका सोल्यूशन का पार्ट रहने दें, अब डायरेक्टली याद रख लें कि एक रेक्टेंगुलर Hyperbola की इसेंट्रिसिटी होती है अंडर रूट टू। ओके, तो यहाँ पे हमने छह क्वेश्चंस करें of chapter number 8। Chapter number 8 के अंदर हम देख रहे हैं कि Parabola के भी क्वेश्चंस आ रहे हैं, Ellipse के भी क्वेश्चंस आ रहे हैं और Hyperbola के भी क्वेश्चंस आ रहे हैं, क्योंकि इस चैप्टर में हम यही तीन कोनिक्स पढ़ते हैं। तो चले अब हम इसके कुछ और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।